हेलो एवरीवन, आज हम अपने अगला जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इंडियन मैप से रिलेटेड, वो है आधुनिक भारतीय भाषाओं का वर्गीकरण। आधुनिक भारतीय भाषाओं के वर्गीकरण की अगर हम बात करें तो इसमें आपके आ, कई प्रकार की भाषाएं आती हैं। जैसे सबसे पहले है आस्ट्रिक निषाद परिवार। आपको इसका परसेंटेज बहुत ध्यान से देखना है। जैसे आस्ट्रिक निषाद परिवार कितने प्रतिशत है भारत में, एक पॉइंट तीन आठ प्रतिशत। अब इनकी कई शाखाएं होती है, जैसे ऑस्ट्रो एशियाई की मौन खमेर शाखा और ऑस्ट्रो एशियाई की मुंडा शाखा। आपको याद रखना है जो ऑरेंज कलर से जो मेंशन है, जैसे कि मेघालय और निकोबार द्वीप समूह, ये दोनों ही ऑस्ट्रो एशियाई की मौन खमेर शाखा में आते हैं। इसी प्रकार से ऑस्ट्रो एशियाई की है मुंडा शाखा। मुंडा शाखा में जितने भी येलो कलर से मेंशन राज्य जैसे असम, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, ये सभी ऑस्ट्रो एशियाई की मुंडा शाखा में आते हैं। ठीक है, तो जो येलो कलर से मेंशन है वो मुंडा शाखा और जो ऑरेंज कलर से मेंशन है वो मौन खमेर शाखा। ये निषाद परिवार। इसके बाद जो अगला परिवार है आधुनिक भारतीय भाषाओं में वो है द्रविड़ शाखा। द्रविड़ शाखा की अगर हम बात करें तो 20% लोग द्रविड़ शाखा में आ जाएंगे, जिसमें हम बात करें उत्तर द्रविड़, मध्य द्रविड़ और दक्षिण द्रविड़। उत्तर द्रविड़ में आ जाएंगे आपके बिहार और पश्चिम बंगाल, जो ग्रीन कलर से मेंशन है। मध्य द्रविड़ में आ जाएंगे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, जो येलो कलर से मेंशन है। और दक्षिण द्रविड़ में आ जाएंगे कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, जो ऑरेंज कलर से मेंशन है। तो इस प्रकार से आप इसके माध्यम से ये अच्छे से देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि उत्तर, मध्य और दक्षिण द्रविड़ में कौन-कौन से राज्य आ रहे हैं। इसमें हम अच्छे से हमें प्रतिशत याद रखना है। जब लास्ट में जब चारों भाषाएं हो जाएगी तब मैं आपको बताऊंगी कि आपको किस प्रकार से इस पर प्रश्न बन सकता है। इसके बाद में आप इसकी जो तीसरी भाषा है जिसमें हम देखते हैं चीनी तिब्बती, जिसको हम किरात भाषा कहते हैं, और ये है जीरो पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत इसका प्रतिशत है, जिसमें तिब्बती म्यांमारी की तिब्बती हिमालयी शाखा है, जिसमें ऑरेंज कलर से मेंशन जो है सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, ये तिब्बती हिमालयी शाखा में आ जाते हैं। येलो कलर के अंदर है उत्तरी असम शाखा, जिसमें अरुणाचल प्रदेश आ जाता है। इसके बाद में ग्रीन कलर से है सियामी चीनी की असम म्यांमारी शाखा, जिसमें नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय असम राज्य आ जाते हैं। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि कौन सी शाखा में कौन-कौन से राज्य आ रहे हैं, इससे आप बहुत ध्यान से देखें और समझें। इसके बाद जो अगली, अगला जो परिवार है वो है भारतीय यूरोपियन, या जिसको हम कहते हैं आर्य शाखा, आर्य परिवार। ठीक है, ये आप देखेंगे तो इसमें इंडो आर्य की दर्दी शाखा जो है वो जम्मू कश्मीर के अंदर आती है। ठीक है, और भारतीय आर्य शाखा जो है, जो येलो कलर से मेंशन है, उसमें ये सभी राज्य आ जाएंगे। तो आपको अच्छे से ये ध्यान में होना चाहिए कि कौन सी शाखा में कौन कौन से राज्य आ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा प्रतिशत, जब हमने चारों भाषाओं को देखा, जैसे कि ये आर्य भाषा है, इसके ऊपर ये इधर किरात, इसके ऊपर ये द्रविड़ और उसके ऊपर ये आपकी आस्ट्रिक निषाद, जब हम चारों भाषाओं को ध्यान से देखेंगे तो हमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत कौन सी भाषा का देखने को मिलता है? आर्य भाषा का, ठीक है। तो हमें पता होना चाहिए कि भारत में सबसे ज़्यादा आर्य भाषा के लोग हैं। इसके बाद दूसरा नंबर पर आता है द्रविड़ भाषा। दूसरे नंबर पे जो भारत में लोग आते हैं वो द्रविड़ भाषा से संबंधित आते हैं। तीसरा जो प्रतिशत आता है वो आता है निषाद आस्ट्रिक परिवार का, जिसमें एक पॉइंट तीन आठ प्रतिशत आता है। और सबसे लास्ट में सबसे कम जो भाषा के लोग आते हैं वो आते हैं चीनी तिब्बती, इसको हम कह सकते हैं किरात, ठीक है। तो ये क्रम आपसे पूछा जा सकता है, सबसे ज़्यादा आर्य भाषा, उसके बाद द्रविड़, उसके बाद आस्ट्रिक निषाद और उसके बाद चीनी तिब्बती और किरात। तो आपको इनको क्रमानुसार याद रखना है, ठीक है। इसके बाद में हम अपना अगले मानचित्र पे चलते हैं जिसमें है भारत के धार्मिक समुदाय। भारत के धार्मिक समुदाय की अगर हम बात करें तो इसमें आप बहुत ध्यान से देखेंगे कि भारत के धार्मिक समुदाय में अल्पसंख्यक मुस्लिम जनसंख्या कहाँ पर है, ठीक है। जितने भी ऑरेंज कलर से मेंशन है, जैसे कि ये जम्मू कश्मीर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, केरल और लक्षद्वीप, ये अल्पसंख्यक मुस्लिम जनसंख्या है यहाँ पर। इसके अलावा ईसाई जनसंख्या येलो कलर से मेंशन, जो नागालैंड, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम राज्य है, यहाँ पे ईसाई जनसंख्या है, ठीक है। इसके बाद में सिख जनसंख्या की अगर हम बात करें तो सिख जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है आपकी? पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में। तो ये आपको याद रखना है, अल्पसंख्यक मुस्लिम जनसंख्या, ईसाई जनसंख्या और सिख जनसंख्या, ये आपको बहुत ध्यान से देखना और समझना है इनको, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो प्रतिशत है भारत में वो हिंदू का है, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा हिंदू है। इसके बाद फिर मुस्लिम, उसके बाद फिर ईसाई और उसके बाद सिख, उसके बाद फिर बौद्ध, जैन और अन्य धर्म के लोग आते हैं। तो हमें ये भी ध्यान में होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा कौन सी जनसंख्या के लोग भारत में हैं, हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध और जैन, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो इस प्रकार से आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। इसके बाद में जो अगला है भारत के धार्मिक समुदाय, जिसमें हम देख सकते हैं इसमें जैन जनसंख्या है कहाँ पर, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र में, ठीक है। बौद्ध जनसंख्या कहाँ पर है, महाराष्ट्र, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश में लाहौल स्पीति क्षेत्र और लद्दाख, यहाँ पर आपके है बौद्ध जनसंख्या। तो ये भी हमें ध्यान में रखना है कि जैन जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ है और बौद्ध जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है।
इसके बाद में आपको अगला इसमें हम देखते हैं कि श्रम की ऊंची प्रतिभागिता दर वाले राज्य व केंद्र शासित प्रदेश। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा श्रम की प्रतिभागिता दर वाले राज्य कौन से हैं और केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं, ये आपको ध्यान होना चाहिए। आपसे पूछा जा सकता है श्रमिकों की सबसे ज़्यादा, सबसे ऊंची प्रतिभागिता दर वाले राज्य कौन से हैं। तो राज्यों की अगर हम बात करें तो उसमें गोवा, ठीक है, सबसे ज़्यादा आपका इसमें गोवा, आप इसमें देख सकते हैं गोवा की कितनी है यहाँ पर उनचालीस पॉइंट छः प्रतिशत, ठीक है। सबसे ज़्यादा श्रमजीवी जनसंख्या का जो अनुपात है वो कहाँ है, गोवा। उसके बाद फिर आपके अन्य राज्य आ जाएंगे जैसे कि हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, नागालैंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ये सभी अदर स्टेट आ जाएंगे गोवा के बाद में, लेकिन फर्स्ट गोवा। उसके बाद अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो सबसे ऊंची श्रम की प्रतिभागिता दर है वो कौन से केंद्र शासित प्रदेश में, दमन और दीव में। फिर उसके बाद दादरा नागर हवेली आ जाएगा। अगर आप राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों को मिला के अगर हम बात करें तो आप इनके प्रतिशत से ही अनुमान लगा सकते हैं। एक तरफ दमन दीव का प्रतिशत है उनपचास पॉइंट नौ प्रतिशत और एक तरफ गोवा का प्रतिशत है उनचालीस पॉइंट छः प्रतिशत। तो सबसे ज़्यादा श्रम की ऊंची प्रतिभागिता दर वाला जो क्षेत्र है वो कौन सा है, तो हम बात करें तो फर्स्ट नंबर आ जाएगा दमन दीव का। अगर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों को मिला दिया जाए, आप प्रतिशत देख के अनुमान लगा सकते हैं। और अगर राज्यों की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा गोवा में और केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा है दमन दीव में। इस प्रकार से आपको याद रखना है। उसके बाद हम इसमें देखते हैं भारत की श्रमजीवी जनसंख्या व्यावसायिक वर्ग। अब इसमें आप देखेंगे कि भारत की श्रमजीवी जनसंख्या का जो व्यावसायिक वर्ग है इसमें कृषकों की संख्या सबसे अधिक कौन से राज्यों में है, तो ऑरेंज कलर से मेंशन कौन से है, अभी नागालैंड है, हिमाचल प्रदेश है। सबसे ज़्यादा जो कृषकों की संख्या है वो कौन से राज्यों में आ जाएगी, नागालैंड और हिमाचल प्रदेश में आ जाएगी। कृषि मजदूरों की संख्या सबसे ज़्यादा कौन से राज्यों के अंदर आएगी, तो ये जितने भी राज्य आपको दिखाई दे रहे हैं, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, ये सभी कृषि मजदूरों की संख्या यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा जहाँ पर श्रमिकों का बड़ा अनुपात अन्य सेवाओं में लगा हुआ है, मतलब कि किसी दूसरी सेवाओं में लगा हुआ है। एक तो सबसे ज़्यादा पहले नंबर पे क्या है, कृषक, भाई सबसे ज़्यादा कृषि करने वाले लोग कहाँ हैं। दूसरा सबसे ज़्यादा मजदूरी करने वाले लोग कहाँ हैं। और तीसरी चीज़ है कि अन्य सेवा, किसी दूसरी सेवा वर्ग में लगे हुए लोगों का सबसे ज़्यादा अनुपात कौन से राज्यों में है, तो उसमें दिल्ली, चंडीगढ़ और पुदुचेरी आ जाएगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि सबसे ज़्यादा कृषक कहाँ लगे हुए हैं, सबसे ज़्यादा कृषि मजदूर कहाँ लगे हुए हैं और सबसे ज़्यादा अन्य सेवाओं के अंदर लोग कहाँ पर लगे हुए हैं। हमें पता है दिल्ली, चंडीगढ़ में काफ़ी बड़े बड़े सेक्टर्स है, कंपनी है, ठीक है, तो अन्य सेवा वर्ग में यहाँ पे लोग ज़्यादा लगे हुए हैं। इसके बाद में हम आगे देखते हैं सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश और न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्य, ठीक है। तो हमें ये अच्छे से ध्यान रखना है। यहाँ पर आप ये देखेंगे सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले जो राज्य हैं, इसको मैंने येलो कलर से मेंशन कर रखा है। इसमें सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या कौन से राज्य में है? गोवा में। आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का कि सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या वाला अगर राज्य पूछा जाता है तो वो कौन सा है? गोवा है, ठीक है। लेकिन अगर आपको राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों मिलाकर पूछे जाते हैं तो सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या जो है वो दिल्ली की है। नंबर वन पे दिल्ली है, नंबर टू पे चंडीगढ़ है, नंबर थ्री पे लक्षद्वीप है, नंबर फोर पे दमन दीव है, नंबर फाइव से पुदुचेरी और नंबर सिक्स पे गोवा है। तो ये हमें बहुत बारीकी से समझना है कि अगर आपसे बात की जाए सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश या सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या कौन सी जगह की है, तो आप इसमें देखेंगे दिल्ली भी केंद्र शासित प्रदेश है, चंडीगढ़ भी केंद्र शासित प्रदेश है, लक्षद्वीप भी केंद्र शासित प्रदेश है, दमन दीव भी केंद्र शासित प्रदेश है, पुदुचेरी भी केंद्र शासित प्रदेश है। फिर पाँचवें नंबर के बाद जो छठी जगह आ रही है वो है गोवा, और गोवा एक राज्य है, ठीक है। जब गोवा एक राज्य है तो राज्य में सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या कहाँ की हो जाएगी? गोवा की हो जाएगी। और केंद्र शासित प्रदेश की अगर हम बात करें तो ये सभी पांचों केंद्र शासित प्रदेश आ जाएंगे। इसके अलावा जब फिर न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाली राज्यों की अगर बात करें, मतलब सबसे कम नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कौन से राज्यों में है, तो सबसे कम नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है नंबर वन पर हिमाचल प्रदेश, नंबर टू पर बिहार, नंबर थ्री पर असम और नंबर फोर पर है उड़ीसा। तो हमें ध्यान में रखना है सबसे कम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्य कौन से हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में हम अगला अपना देखें तो इसमें आप देखेंगे, ये आपको बहुत ध्यान से समझना है कि भारत, भारत में अन्य देशों से 50 लाख व्यक्तियों का प्रवास हुआ है। भाई दूसरे देशों से कितने लाख व्यक्तियों का प्रवास हुआ है? 50 लाख व्यक्तियों का प्रवास। इनमें से 88.9% जो है वो पड़ोसी देशों से आए हैं। भाई हमें पता है कि भारत में आने वाले जो टोटल लोग हैं लगभग करीब करीब 50 लाख व्यक्ति हैं। अब उन 50 लाख में से 88.9% लोग तो हमारे पड़ोसी देशों से ही आए, हमारे आसपास के देशों से ही आए। तो अब हमें ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो हमारे यहाँ पर प्रवास हुआ है, ठीक है, वो कौन सी देशों से हुआ है, सबसे ज़्यादा प्रवास कौन से देशों से हुआ है। तो आप इसमें बहुत ध्यान से देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो प्रवास है वो किस देश से हो रहा है, तो आप इसमें देखेंगे नंबर वन पे आ रहा है बांग्लादेश। ठीक है, मतलब इंडिया में सबसे ज़्यादा जो लोग प्रवेश किए हैं, सबसे ज़्यादा जो लोग आए हैं वो कहाँ से आए हैं, बांग्लादेश से आए हैं। ठीक है, नंबर टू पे जो सबसे ज़्यादा लोग आए हैं वो आए हैं पाकिस्तान से आए। आप प्रतिशत देख सकते हैं, मैंने इसमें प्रतिशत मेंशन कर रखा है। या बांग्लादेश का प्रतिशत है इक्यावन पॉइंट दो प्रतिशत, यहाँ फिर पाकिस्तान का प्रतिशत है सत्रह पॉइंट एक प्रतिशत। नंबर तीन पे नेपाल का प्रतिशत है पंद्रह पॉइंट एक प्रतिशत। नंबर चार पे म्यांमार का प्रतिशत है एक पॉइंट, सॉरी नंबर चार पर आपका यह आ जाएगा श्रीलंका, नंबर चार पर है श्रीलंका का प्रतिशत है तीन पॉइंट सात प्रतिशत। ठीक है, नंबर चार पर श्रीलंका का है तीन पॉइंट सात प्रतिशत। फिर नंबर पाँच पर है आपका यहाँ पर म्यांमार का प्रतिशत जो एक पॉइंट एक प्रतिशत है। फिर उसके बाद में नंबर छः पर है इधर ये चीन का प्रतिशत है, नंबर छः पर चीन का प्रतिशत है जीरो पॉइंट तीन प्रतिशत। इसके बाद में आप इसमें देखेंगे नंबर छः पे जीरो पॉइंट तीन प्रतिशत चीन का। उसके बाद नंबर सात पर है भूटान का प्रतिशत जो है जीरो पॉइंट एक प्रतिशत। इसके बाद अफगानिस्तान का प्रतिशत भी कितना है आपका इसमें जीरो पॉइंट एक प्रतिशत। तो आपको इसमें बहुत अच्छे से ध्यान से देखना और समझना है कि भूटान का प्रतिशत भी जीरो पॉइंट एक प्रतिशत है और अफगानिस्तान का भी जीरो पॉइंट एक प्रतिशत है, तो दोनों का नंबर आपका लास्ट हो जाएगा। तो सबसे कम, सबसे कम अगर पड़ोसी देश, सबसे कम जहाँ से लोग आए हैं भारत में, सबसे कम प्रवास हुआ है वो कहाँ से हुआ है, भूटान और अफगानिस्तान से। मतलब सबसे कम जो प्रवास हुआ है भारत में वो भूटान और अफगानिस्तान से हुआ है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा जो प्रवास हुआ है भारत में वो बांग्लादेश और पाकिस्तान से हुआ है। तो यहाँ पर आपको इसमें थोड़ा सा इस मानचित्र में कुछ मिसमैच, थोड़ा सा गड़बड़ है, तो आप इसको करेक्शन कर लीजिए।
ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है म्यांमार में, यहाँ पे नंबर फाइव दे दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में आपका ऊपर इधर नंबर यहाँ पर आप चेंज कर लेना, यहाँ पे नंबर म्यांमार में नंबर फाइव दे देना। इसके बाद यहाँ चीन में नंबर सिक्स दे देना, ठीक है। यहाँ पर आप भूटान में नंबर सेवन दे देना। तो ये आपको थोड़ा सा इसके अंदर करेक्शन करना है, यहाँ पे कुछ मिस हो गया, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार से आपको क्रमानुसार भी पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा प्रवास कहाँ से हुआ है, बांग्लादेश से हुआ है number one, number two Pakistan, number three Nepal, number four Sri Lanka, number five Myanmar, number six चीन और नंबर सेवन भूटान और अफगानिस्तान, दोनों बराबर, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा प्रवास हुआ है बांग्लादेश से और फिर पाकिस्तान, और सबसे कम हुआ है भूटान और अफगानिस्तान से। इसके बाद हम अगर अगले मानचित्र पे चले तो इसमें है सर्वाधिक आप्रवासी वाले राज्य, मतलब कि सबसे ज़्यादा जिन राज्यों में लोग आए हैं, सबसे ज़्यादा जिन राज्यों में लोग आए हैं वो राज्य कौन-कौन से हैं। तो सर्वाधिक आप्रवासी वाला जो नंबर वन पर राज्य है वो है महाराष्ट्र, नंबर वन है महाराष्ट्र, उसके बाद दिल्ली, उसके बाद गुजरात और उसके बाद है हरियाणा। सबसे ज़्यादा आने वाले जो लोग किन राज्यों में आ रहे हैं? महाराष्ट्र, दिल्ली, हरियाणा और गुजरात में, ठीक है। और सर्वाधिक उत्प्रवासी वाले राज्य, मतलब सबसे ज़्यादा जिन राज्यों से लोग जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा जिन राज्यों से लोग जा रहे हैं वो कौन से राज्य हैं? नंबर वन पर उत्तर प्रदेश और नंबर टू पर है बिहार। भाई इनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई है और जब जनसंख्या दिन प्रतिदिन इतनी ज़्यादा होती जाएगी तो वहाँ पर उन लोगों के लिए संसाधनों की मात्रा भी क्या हो जाएगी, फिर कम हो जाएगी। तो वहाँ से लोग प्रवास करना शुरू कर देंगे, वहाँ से लोग दूसरी जगह प्रवास करना शुरू करेंगे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, सबसे ज़्यादा सर्वाधिक आप्रवासी वाले राज्य कौन से हैं और सर्वाधिक उत्प्रवासी वाले राज्य कौन से हैं। आप्रवासी का मतलब है जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग आ रहे हैं, उत्प्रवास का मतलब है जहाँ से सर्वाधिक लोग जा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में अगला जो हमारा मानचित्र है, ये आप ध्यान से देखें और इसमें थोड़ा सा समझें कि अधिकांशतः स्त्रियां विवाह उपरांत अपने मायके से बाहर जाती है। भाई हमें पता है अधिकांशतः जो महिलाएं हैं वो विवाह के पश्चात अपने घर से दूसरे घर चली जाती, किंतु ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ स्त्री विवाह प्रवास कानून भिन्न है, मतलब अपोजिट है। ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पर ऐसा नहीं होता? हर जगह क्या होता है कि विवाह के बाद में लड़कियां दूसरे घर चली जाती है, लेकिन ऐसा राज्य कौन सा है जहाँ पर कि ये चीज़ नहीं है, विवाह प्रवास कानून क्या है, अलग है, भिन्न है। तो ऐसा राज्य है मेघालय। मेघालय ऐसा राज्य है ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि आपका प्रश्न पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पर विवाह प्रवास कानून भिन्न है, अलग है, तो वो है मेघालय राज्य। इसके बाद अगला हम इसमें देखेंगे एक मानचित्र जो विश्व का मैप है, ये प्रवासियों की प्रथम तरंग। अब इसमें देखिए आप प्रवासियों की प्रथम तरंग। अब इसमें हम देखेंगे कि जो प्रवासियों की तीन तरंगें हैं, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, प्रवासियों की प्रथम तरंग, प्रवासियों की दूसरी और प्रवासियों की तीसरी तरंग। इसके अंदर हम सबसे पहले देखेंगे प्रवासियों की प्रथम तरंग। अब प्रवासियों की प्रथम तरंग में क्या चीज़ दिखाई गई कि उपनिवेश काल या ब्रिटिश काल के दौरान भारतीय प्रसार में श्रमिकों को रोपण कृषि में रोपण कृषि में काम करने के लिए भेजा था और ऐसे सभी प्रवास गिरमिट एक्ट नामक समयबद्ध अनुबंध के तहत आते थे। अब आपको ये चीज़ याद रखनी है कि कब ब्रिटिश काल के दौरान जो श्रमिक हैं उनको रोपण कृषि के लिए काम करने के लिए भेजा गया था, जो गिरमिट एक्ट के तहत आते हैं। तो वो किन के द्वारा, कहाँ से और कहाँ को भेजे गए, ठीक है। अब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो मैंने यहाँ पे आ, कुछ पर्पल कलर से कुछ क्षेत्र विशेषों को मेंशन किया हुआ है, ठीक है, कुछ ब्लू कलर से है, कुछ रेड कलर से। तो सबसे पहले हम इसमें पर्पल कलर से जो मेंशन किए उनको देखते हैं। जैसे कि अंग्रेजों द्वारा, किसके द्वारा, ब्रिटिश काल के दौरान अंग्रेजों द्वारा, ठीक है। कहाँ से, उत्तर प्रदेश और बिहार से। कहाँ से, उत्तर प्रदेश और बिहार से। आप इनमें जगह भी मेंशन कर रखी है, उत्तर प्रदेश कहाँ आता है, बिहार कहाँ आता है, इंडिया में आता है, वहाँ पे दिखा रखा है इसको, ठीक है। कहाँ को, मॉरिशस, इधर मॉरिशस है, ठीक है, दक्षिणी अफ्रीका है, यहाँ फिजी है और यहाँ कैरेबियन द्वीप समूह जिसमें ट्रिनिडाड, टोबैगो और गुआना आ रहे हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है अंग्रेजों द्वारा उत्तर प्रदेश और बिहार से मॉरिशस, दक्षिणी अफ्रीका, फिजी और कैरिबियन द्वीप समूह जिसमें ट्रिनिडाड, टोबैगो और गुआना आ रहे हैं यहाँ को, ठीक है। इसके बाद में फ्रांसीसी और जर्मनों के द्वारा, फ्रांसीसी और जर्मनों के द्वारा ब्लू लाइंस वालों को देखना, ब्लू लाइंस जितनी भी है उनको देखेंगे फ्रांसीसी और जर्मनों के द्वारा। रीयूनियन द्वीप, रीयूनियन द्वीप, गुआडेलोप, गुआडेलेप, मार्टिनोक और सुरीनाम, ठीक है, में, ठीक है। इसके बाद है फ्रांसीसी, डच और पुर्तगालियों के द्वारा। किन के द्वारा? फ्रांसीसी, डच और पुर्तगालियों के द्वारा। कहाँ से? गोवा दमन दीव से। गोवा दमन और दीव से कहाँ को गए? अंगोला, मोजाम्बिक। कहाँ को? अंगोला और मोजाम्बिक। मतलब इनके द्वारा इन इन जगहों से इन इन जगहों को श्रमिकों को रोपण कृषि में काम करने के लिए भेजा गया था। और ये सभी जो प्रवास हुए, मतलब इन सभी का जो प्रवास हुआ वो गिरमिट एक्ट के नाम से अनुबंध थे। ठीक है, ये प्रवासियों की प्रथम तरंग थी। प्रवासियों की प्रथम तरंग के बाद हम देखते हैं प्रवासियों की दूसरी तरंग। अब प्रवासियों की दूसरी तरंग को हम ध्यान से देखें तो इसमें आप देखेंगे नूतन समय में व्यवसायियों, शिल्पियों, व्यापारियों और फैक्ट्री मजदूरों के रूप में आर्थिक अवसरों की तलाश में निकटवर्ती देशों में व्यवसाय के लिए गए। 1970 के दशक में पश्चिमी एशिया में हुई सहसा तेल वृद्धि द्वारा जनित श्रमिकों की मांग के कारण भारत से अर्धकुशल और कुशल श्रमिकों का नियमित बाह्य प्रवास हुआ। ये आपको ध्यान रखना है, ये दूसरी तरंग की बात है कि नूतन समय, मतलब जब सेकंड तरंग आई प्रवासियों की, जो सेकंड वेव आई, उसके अंदर नूतन समय में व्यवसायियों, शिल्पियों, व्यापारियों, फैक्ट्री मजदूरों के रूप में आर्थिक अवसरों की तलाश में, किसकी तलाश में? कई प्रकार के अवसरों की तलाश में, पैसे की तलाश में निकटवर्ती देशों में। निकटवर्ती देश कौन-कौन से हैं? अब इसमें देखेंगे निकटवर्ती देश कौन से हैं। थाईलैंड है, ठीक है, थाईलैंड, इधर आप थाईलैंड है ये आपका, इधर यहाँ पर ब्रुनेई है, ये इधर इधर मलेशिया, सिंगापुर है, ये यहाँ पर इंडोनेशिया है, मतलब ये पूरा जो एरिया है आपका, ठीक है, ये सभी निकटवर्ती देश हैं, सभी निकटवर्ती देश हैं। इन सभी देशों में व्यवसाय के लिए गए, किसके लिए गए? व्यवसाय के लिए गए। और ये अभी भी जारी है प्रवृत्ति, मतलब अभी भी प्रवासियों की दूसरी तरंग अभी भी जारी है। तो 1970 के दशक में पश्चिमी एशिया में अचानक जो तेल वृद्धि द्वारा जनित श्रमिकों की मांग के कारण भारत से अर्धकुशल और कुशल श्रमिकों का क्या हुआ, नियमित रूप से बाह्य प्रवास हुआ। मतलब नियमित रूप से जो लोग हैं वो बाहर की तरफ, भारत से बाहर की तरफ जाने लगे। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये प्रवासियों की दूसरी तरंग में आता है। और कौन से देशों में गए, किन कारणों की वजह से गए, ये आपको ध्यान में रखना है। अब प्रवासियों की तीसरी तरंग, प्रवासियों की तीसरी तरंग आपको ध्यान से समझनी है।
प्रवासियों की तीसरी तरंग में डॉक्टर अभियंताओं 1960 के बाद सॉफ्टवेयर अभियंताओं, प्रबंधन परामर्शदाताओं, वित्तीय विशेषज्ञों, संचार माध्यम से जुड़े व्यक्तियों ने निम्न देशों में प्रवास किया। उदारीकरण के पश्चात 1990 के दशक में शिक्षा, ज्ञान आधारित भारतीय प्रवासियों ने भारतीय प्रसार को विश्व के सर्वाधिक शक्तिशाली प्रसार में से एक बना दिया। मतलब इन क्षेत्रों में जो कार्यरत लोग हैं, भाई डॉक्टर, अभियंता, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, परामर्शदाता, वित्तीय विशेषज्ञ, संचार से जुड़े हुए लोग, ठीक है, इन सभी क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों ने कहाँ कहाँ पर प्रवास किया, तो वो आप इसमें देखेंगे। नीचे कनाडा है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, इधर यूनाइटेड किंगडम यूके है, इधर ये जर्मनी है, यहाँ ऑस्ट्रेलिया है, ये न्यूजीलैंड है, ठीक है। इन इन देशों में प्रवास किया, ठीक है। और इन व्यवसायों में सबसे ज़्यादा शिक्षित, उच्चतम अर्जन करने वाले सफलतम समूह में से एक होने की विशिष्टता का आनंद लिया, ठीक है। और उदारीकरण के पश्चात 1990 के दशक में शिक्षा और ज्ञान पर आधारित भारतीय प्रवासियों ने भारतीय प्रसार को विश्व के सर्वाधिक शक्तिशाली प्रसार में से एक बना दिया। मतलब जो सबसे ज़्यादा भारतीय प्रसार हुआ, भारत से प्रसार जो हुआ, भारत से जो प्रवास हुआ, वो उनकी तीन तरंगें रही, प्रथम तरंग, दूसरी तरंग और तीसरी तरंग। और इन्हीं तीस तीनों तरंगों को आपको इस विश्व मानचित्र के माध्यम से बहुत अच्छे से स्पष्ट रूप से समझाया गया है, जो आपके लिए बहुत आसान होगा याद करने में, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रवासियों की तीनों तरंगों को आपको अच्छे से याद करना है। इसके बाद इसमें एक चीज़ देखेंगे हम यहाँ पर कि निम्न राज्य, जो निम्न राज्य कौन कौन से, पंजाब, केरल और तमिलनाडु, अपने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों से महत्वपूर्ण राशि प्राप्त करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों की तुलना में आंतरिक प्रवासियों द्वारा भेजी गई हुंडियों की राशियों का या हुंडियों की राशि बहुत थोड़ी है। मतलब कि जो पंजाब, केरल और तमिलनाडु जो राज्य हैं, ये अपने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों से जो राशि प्राप्त करते हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी मतलब जो दूसरे देश में कार्य कर रहे हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी मतलब जो दूसरे देशों में कार्य कर रहे हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों की तुलना में जो आंतरिक प्रवासियों के द्वारा भेजी गई हुंडियों की राशि है वो बहुत थोड़ी है। मतलब आप देखेंगे कि एक तो आ, कोई व्यक्ति विशेष इंडिया के अंदर अंदर कार्य कर रहा है, ठीक है, और वो यहाँ पे एग्जाम्पल फॉर सौ रुपये कमा रहा है, ठीक है, और कुछ कुछ व्यक्ति जो है वो इंडिया के बाहर कार्य कर रहे हैं और वो वहाँ पर दो सौ कमा रहे हैं, ठीक है। तो वो यहाँ से जो राशि इन देशों को भेजेंगे, ये राशि इस आंतरिक राशि की तुलना में क्या अधिक है? अधिक है, और आंतरिक प्रवासियों की राशि कम है। हुंडियों का मतलब क्या होता है कि जो व्यक्ति विशेष कहीं बाहर कार्य करता है और वो अपने परिवार के लिए जो कुछ पैसा भेजता है, जिस पैसे का उपयोग, ठीक है, तो उसका मतलब होता है कि हुंडी का मतलब कि अगर कोई व्यक्ति किसी बाहर दूसरे प्रदेश में कार्य करता है और वो वहाँ से अर्जित की गई राशि को अपने परिवार को भेजता है, अपने बच्चों की शिक्षा के लिए, अपने बच्चों के विवाह के लिए, अपने घर निर्माण करने के लिए, अपने परिवार का गुजारा चला चलाने के लिए, वो जिस राशि को भेजता है अपने परिवार के पास वो कहलाती है हुंडी। ठीक है, वो राशि क्या कहलाती है? हुंडी। तो इस हुंडी का मतलब यही है कि जब आंतरिक प्रवासियों के द्वारा जो हुंडी प्राप्त हो रही है वो राशि कम है और जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों के द्वारा प्राप्त हो रही है वो अधिक है। तो जो पंजाब, केरल, तमिलनाडु, ये जो राज्य हैं ये अपने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों से महत्वपूर्ण राशि प्राप्त करते हैं। मतलब इन राज्यों के जो अधिकतर लोग हैं वो अन्य देशों में कार्य कर रहे हैं और वहाँ से जो ये राशि भेजते हैं उन राशियों का ये राज्य उपयोग करते हैं। ठीक है, तो हुंडी का मतलब समझ में आया। हुंडी का मतलब क्या होता है आपसे पूछा जा सकता है, हुंडी क्या होता है, तो ये हुंडी का मतलब है। इसके बाद में हम इसमें अगले मानचित्र में देखेंगे कि निम्न राज्यों के हजारों निर्धन गांवों की अर्थव्यवस्था के लिए ये हुंडियां जीवनदायक रक्त का काम करती है। भाई अगर किसी राज्य से कई व्यक्ति अपने परिवार के लिए बाहर कार्य करते हैं, जैसे कि हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तो ये जो कोई राज्य है जहाँ के कई व्यक्ति विशेष जो अपने परिवार के लिए बाहर कार्य करते हैं, तो वो क्या है, अपने परिवार को आर्थिक सहायता पहुँचाते हैं। ठीक है, आर्थिक सहायता पहुँचाते हैं। तो इन राज्यों के लिए वो जो हुंडियाँ हैं वो क्या कार्य करती है, जीवनदायक रक्त का काम करती है। भाई उनकी जीवन जीने की ज़िंदगी उनके लिए, उनको जो वहाँ से अपने परिवार से आ, कि किसी व्यक्ति विशेष से जो राशि प्राप्त हो रही है तो वो उनके लिए क्या कार्य कर रही है, उनका जीवन को चलाने का कार्य कर रही है, तो वो उनके लिए एक जीवनदायक रक्त का काम करती है। तो उनमें आने वाले राज्य कौन-कौन से हैं, ऐसे कौन-कौन से राज्य हैं जहाँ पर कि हजारों निर्धन गांव हैं जिनकी अर्थव्यवस्था बहुत ही कमज़ोर है, बहुत कमज़ोर है, तो वो राज्य ये हैं। इसके बाद में आगे हम इसमें देखते हैं कि कुछ निम्न राज्य हैं जहाँ पे जैसे कि औद्योगिक दृष्टि से विकसित राज्यों में गंदी बस्तियाँ या जिसको हम कह सकते हैं स्लम्स का विकास देश में अनियंत्रित प्रवास का नकारात्मक परिणाम है, जिसमें कौन-कौन से राज्य आते हैं? दिल्ली, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु। तो ये जो राज्य हैं, इन राज्यों में औद्योगिक दृष्टि से ये जो विकसित राज्य हैं, इनमें कई गंदी बस्तियां हैं। ये है तो विकसित राज्य, हम सभी को पता है सभी राज्य विकसित हैं, लेकिन इनमें कई ऐसी गंदी बस्तियां हैं, स्लम्स हैं, जिनका विकास देश में अनियंत्रित प्रवास का नकारात्मक परिणाम है। मतलब कि जो यहाँ से जो प्रवास हो रहा है वो अनियंत्रित रूप से हो रहा है, ठीक है। और उनका कारण क्या है? यहाँ पर कई प्रकार की गंदी बस्तियों का दिन प्रतिदिन बढ़ते जाना, ठीक है। तो इस प्रकार से जो आज जो हमारा चैप्टर था वो आ, कई हमारे जो प्रवास से संबंधित, भारतीय भाषाओं से संबंधित, धार्मिक समुदाय से संबंधित ही हमने आज अपना अध्ययन किया, ठीक है। अब हम जल्दी अपने अगले जो हमारा अगला टॉपिक है मानचित्र से संबंधित ही, उस अगले टॉपिक पे चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलते हैं फिर आप सभी से। Thank you so much, good luck to all.